पुर्मिला, मन दुखी मत करू मैया मैंने माला जान मुझके ना तोड़ी इसने वो ही माला तोड़ दी जीजे जो मेरे पती के प्रेम का प्रतीक थी आप नहीं कही थी ना जीजे यदी कोई कश्ट हो तो यहां आ जाना मुझे अपनी बड़ी जीजी ही समझना आपने ही कहा था ना जीजी यदी कोई परेसान करे तो आप से बुरा कोई ना होगा ये नारायन, क्या मुझे अपने काना को फिर से दन्द देना पड़ेगो मैया, यदी नहीं काकी की यह ये इच्छा है तो आप मुझे फिर से दन्द देदो मैं दन्द के लिए तेयार हूँ मैया मान दो मुझे अस उखल से मैं उस उखल ना रंदा रहूँगा दिन बाद दूप ना खड़ा रहूँगो फूका प्यासा भी रह लूँगो पर आप इन से काओ ना साधारन सी मोतियों की माला के लिए अपना मन चू दूखी करिया है कानहा जे कोई साधारन मोतियों की माला ना है वैसे तो तेरी जे मुल्ली भी साधारन है ना इसे कोई छीन ले तो तुझे कैसा लगेगो बाद बुरा लगेगो बस ऐसे ही काकी को भी बुरा लगो ना उनके लिए जे प्रेम का प्रतीक थी ना मुल्य वस्तू की ना होती का ना भावनाओं की होती है काकी की भावना जुड़ी थी ना जे ले जे माला काकी को जाके दे जे उनके माला की स्थान तो ना ले सकती पर तेरे छमा की भावना उन तक पहुचा सकती है मुझे छमा कर दो नहीं काकी और ये भी शिकार करो ना ना जेना चाहिए मुझे जी जी जे मैं कैसे है नहीं काकी ये माला भी प्रेंट का ही प्रतिक है लो वैसे एक बात कहूँ मोत्यू के माला टूट सकती है और फुलो के माला भी मुर्चाई जाती है इसे लिए माला जीवन बर आपके पास रहना रहे मेरा प्रेंट सदेव आपके साथ रहेगो इन्या आए एक दिन दिना हो और आते ही काना के हाथ से वह भार मिलगो किती भागसाली है उरे मिला जो सोदा जी चोरी तो काना ने हमारे घर पे भी की थी इसने हमें कचुना दियो दियो ना माखन दियो ना चांदी के मट्कियों में माईया और मैं कोई अलग थोड़ी हैं कानहा अधिक बाते मत बना आगे से ऐसी उदंड ता की ना तो बाते बनाके मैया के दंड से ना बच पाएगो मैया मैं कोई सलावत ना करूंगा बस फिर से दंड मती देना कानहा की और से मैच हम अमामते हो तुमसे कच्छो कहने कि आवशकता ना है जी जी जो हो अच्छे केले हो आज के इस घटना से मुझे बहुत बड़ी सीख मिली है प्रेम को वस्तु के साथ ना जोड़नों चाहिए क्योंकि वस्तु तो रहे ना रहे पर अपनों का प्रेम वो तो सदेव अपने साथ ही रहता है यह मैं ना रख पाऊंगी अरे ना ना यह तो तुम्हें रखनी पड़ेगी काना ने दियो है ना रहे ना रहे नंदू महूं पालक को ध्यान रखो तुम दोनों राजा का लल्ला है उसके कुछ अधिकार है तो बहुत से दाइत्ति भी है यदि तुम दोनों चाहते हो कि तुम्हारे संसकार उसके अंदर आये तो क्या अच्छा है क्या बुरा यह उसे अभी से समझाना होगा अन्यथा समय को बदलते देर नहीं लगती इससे पहले कि तुम्हारा राजकुमार पक्का चोर बन जाए अंकुष लगाना अवस्सक है बागी तो तुम दोनों समझदार हो मैं मैं मैया मेरी बात छुनो ना बाबा तुझे पातो है लाला तेरी मैया तुझे कित्ता प्रेम करती तो तुही बता जो तुझ पर सारा संसार निच्छावर करती है एदि उसके सामने कोई आकर तेरे बारे में बुरा कहेगू तेरी कमिया निकालेगो कुछ भी करेगो कैसा लगेगो उसे हम सब चाहते हैं कि तू अच्छा लला बने ताकि सब तेरा उधारन दे ना कि बुरा इसकी सब निंदा करे पर बाबा मैं तो बातार अच्छे वाले कारे करता हूं हां कर तो है न अच्छे कारे तू कर तो है अच्छे कारे पर सौ अच्छे कारे करने के बाद यदि जाने अंजाने में एक बुरा कारे भी कर देगो न यह समाज उस बुरे कारे को ही समरन रखे को अलाई छण भर में बुला दी जाती है लल्ला और बुराई वो सदैव समनती में बनी रहती यही समाज की रीद मुझे छमा कर दो बाबा लल्ला तुझे पतो है जब तु भूल करतो है तो सबसे पहली उमली तेरी मईया के लालन पालन पर उड़ती इस सारे गाउंवाले सारे गोप गोपियां सारा समाज सभी तेरी मईया को दोस देते कि उसने तुझे अच्छी सिक्सा ना थी पर यदि तुझे समा मांगनी है ना मुझ से ना तेरी मईया समाग पर बाबा मईया मानेगी मईया चमा कर दो अब फिर मैं खोई ऐसा कारिया बैठो ना जिची बैठो आजा लल्ला बैठ जी देख तेरे लिए लड्डू बनाया है पर पहले तुझे मांखन चक के देख कैसे बनो है अच्छा है ले, खा कित्ता अच्छा बालक है तुझे सदेव ऐसी रह ना किसी की संगती में आके विगड मती जाईयो सुमजाई मुझसे बात मती करो बच सारा प्रेम दाव पे लोटा दो हाँ नईता सुन नारियल के लड्डू खाएगो मैं अफिले क्या तुम किसी उपाय से बात नहीं बन रही तो रोक के दिखाओ ना राम बाड उपाय है आसु देते ही इगल जाती है सारी माए हाँ ये देख ये ले ले जिस सारे के सारे तेरे लिए है खा ये शोदा बल्राम को ये लड्डू अपने भाई के साथ भी बाटना चाहिए ना कानहा को भी तो कितने प्रीय है ये लड्डू ना जिजी इसे तो केवल दूसरों का माखन प्रीय है देदो देदो सारे लड्डू देदो मेरे खिलो ने सारे मिठाए देदो अपने प्यारे बल्राम को मुझसे बाद में मदी गरो ऐसी भूली सुरत बना तो है कि दंड देने की सपत भी ली हो तो स्वयम पर ही लज्जा आ जाए अब मान भी जाओ ये शूता बालक ही तो है जे बालक ना है जे तो छलिया है अपनी बात मनवाने के लिए अनेकों उपाय करतो है जे और फिर पूरे गाउं में बताता फिरतो है कि मईया को मनाना कित्ता सरन है पर अब मैं इसके मन का ना होने दूंगे अब इताबिक रोज मती करूं मैया मान जाओ मैया छोटा सा मैं बालक मैया नैना छोटे छोटे से कैसे तुमको भारहेन में आसु मोटे मोटे से कर तो छमा अब तुरोटे को मेरी भोल भी जाओ ना मान भी जाओ ना मैया अब मान भी जाओ ना अपने प्यारे कान्हा को अब रेदाए से लगाओ ना सुनो मैया तुम्हारा कन्हिया सच में भोला भाला है जानती हो सब तुमने अपने आचल में मुझे पाला है मंता दिया प्रेम दिया अच्छे अच्छे से संस्कार दिये बदले में मैंने तुमको बस केवल कस्ट ही कस्ट दिये पलकों में बैठाया तुम्हों फिर के जाओ ना मान भी जाओ ना मैया आप मान भी जाओ ना अपने प्यारे कान हा को अप रिदय से लगाओ ना अपने प्यारे कान हा को अप रिदय से लगाओ माता माता तु ही सारे जग के है विधाता प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला यशो मती मैया के नंद लाला यशो मती मैया के नंद लाला यशो मती मैया के नंद लाला लला मैंने रिदय से लगाओ है इसका अरचेना है कि मैं मान गई हूँ और सब भूल गई हूँ मैं तो छमा मांग रहा हूना मैया ना कानहा भूल हो जाने पर केवल छमा मांगना पर आप ना है सबसे पहले तुझे जे स्विकार करना पड़ेगो कि तुझसे भूल हुई फिर तेरे मन में छमा भाव होने चाहिए तुझे जे आभास होनों चाहिए कि जो हुओ वो अनुचित है फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए कानहा और चौथी बात अविलम अपनी भूल सुधारने का प्रयास करनों चाहिए और यदि भूल सुधारने की संभावना ना हो तो कचु ऐसा करनों चाहिए कि भूल का प्रभाव कम से कम हो जाए और फिर अंत में तुझे वचन देनू चाहिए, कि फिर से तु वो भूल कभी न दोराएगो मैं समझगू मैया तुम्हारा लल्लान में अठखाट अवस्य है पर हम तु समझदार भी मैं वचन देता हूं मैया आज के बाद मैं ऐसा कच्छूना करूंगो जिसके कारण आपको लज्जित होना पड़े मेरा अच्छा काना अब जा, विस्राम कर, जा अब यह भी छोटी माम आनी है अब तुम फिर से कोई योजना मत पना लेना उसकी चंता माती खरो दाओ आप तो सिग्रता से वो समझाओ जो मैया अभी कारी थी भूल के बारे में क्या नहीं करनो है तो क्या तो मैं चोटी मा के बाद समझ में नहीं आई तो तुमने बार क्यों का कि तुम समझ गए हो क्योंकि दाओ मैया कोई अधी पता चल गया था ती सातारंसी बात मुझे समझ में नहीं आ रही है तो उन्हें और कुड़ो दाओ तो आपको तो समझ में आई थी ना आप तो समझा दो आप में दाओ हो ना हाँ हाँ समझाता हूँ चोटी मान ने कहा था बूल हो जाए तो कभी बूल से भी बूल को बूलना नहीं हाँ उनकी बातों का सार तो यही था आरे दाओ सार के चक्कर में आप सीजी सीज बात को आ कठिन में ना रहो फिर से महिया से ना पूछ सकतो पर बाबा से पूछ सकतो है काना यदि एक बार में कोई चीज समझ में ना आए तो तू उसके बारे में अनेख बार पूछ सकतो है प्रस्ण पूछना समझदारी का पृतिक होतो है समझ को बाबा तेरी महीया के वले तई कहना चाह रहे थी कि जब कोई भूल हो जाए तो उसे मन से स्विकार करनों चाहिए और उसके बाद हमें हो सके तो उस भूल को सुधारने का रियास करनों चाहिए और अन्तिम और सबसे महतुपुन बाद ये अवस्य याद रखना के के उस भूल को दोबारा भूल कर भी ना करनों है समझ को बाबा चलो, तुम दोनों भाते करो, मैं जा दो अब सथी में समझ गए काना, या मैं समझाओ नाना दाओ, आप तो रहने ही दो तो बत्था, अब तुमने जो हानी की है, जो सुदरने के लिए अब ग्या करोगे तुम एक उपाय है, पर मुझे उसके लिए साहिता की आउसकता पड़ेगी किसकी साहिता? उनी की जिनके पास उपारो का बंडार है उपार बंडार का ना खणाम, ग्राहक ही तो विग्रेता का भगवान होता है ना वो क्या है? मैं घर-घर जाकर रत्न और अभूशन बेचने का कार्य करता हूं तो आप स्वनकार हैं? हाँ छवा करना, हमें अभी कच्छू न चाहिए, आप जा सकते बाबा देख तो लो क्या पता कच्छू विशेश हो इनके पास? वैसे मैया ने अभी अभी हूं माला नहीं काथी को दी है अवस्य बाबा और लल्ला तोनों ने मिलकर कोई उच्ण बनाई है स्वनकार जी आपके पास, मी प्यारी से मैया के लिए कोई विशेश होर होगो? पच्छू विशेश हो तो ही दिखाना, हमारी राजरानी का मन जीतना इतना असान ना है ना ना, इसकी कोई आवसकता ना है क्या आपको सच्ची में ऐसा लगतो है कि मैं एक माला के कारण करोधित हूँ? हाँ? ये तो बालाक है पर आपने ऐसा कैसा सोच लिए हो? क्या मैं केवल बस्तूओं से प्रेम करती हूँ? और उस पर से स्वाणकार को बुला करके स्वांग भी कर रहे हो रानी जी, सत्य तो ये है कि आप बीच में मती बोलिये, स्रीमान ये सुदा मैंने ना बुला है स्वाणकार जी को मैं जानतो हूँ तुम्हारे क्रोध का कारण क्या है? आपकी मईया से तो मुझे भी भै लग रहा है प्रबू ना जाने कभी ये साक्षात मादुर्गा बन जाए आप पे तो तनिक भी भरोसा ना है मुझे बलकि पूरा विश्वास है कि आपने ही मुलाया है नहीं चब भी ऐसी कोई बात होती है न Choose आप काना के साथ मिलके जे ऐसी यूज्ञा बनाते हो नहीं मैं इनके पुलाने से नहीं आया हूँ मैं श्री नारायन की उच्छा से आया हूँ श्री नारायन की सौगन मैंने सोचा कि यहां आकर एक दो हार तो बिखी जाएंगे और यहां व्रिंदावन की रानी जी जो रहती है अत्ती मत करो कुबेर जी स्वनकार जी ऐसी बात है तो आप ठैरो मैया ने मुझे सखायाएगी किसको अपने द्वार से निराश्णा भेज़ों चीए अरे पत्त सुनता मती करो इन्थी करोज में भी प्रेमी छिपा आटो है बात अनो की है ये इसलिए आपको ये अनोखा पूला बहार दिखाओ मैंने क्या समझाया था और इसने क्या समझ ली अरे मेरा चेयर थोड़ी था कि वो पहार देकर अपनी भूल को सुधारा जा सकतो है ये देखे नंदराजी ना ये ना ये भी ना चलेगो इसकी तो शोभाई निराली है ओहो स्वनकार जी मैया को ये से बिल्कुल अच्छा ना लगेंगे कुछ विशे दिखाओ ना कच्छो अनूखा कितना सुन्दर हा रहे वर्चे स्वनकार कानहा को उसे दिखा क्यों ना रहे वो तो मेरे सभी वस्रों के साथ जचेगो फॉट खिलेगो मुझे पे पंकार जी आप ये वाला देदो मैया के लिए और आपके लिए क्या राजकुमार मुझे बस एक मोती देदो आप बस केवल एक मोती हाँ ये राने जी के लिए माला और ये राजकुमार जी के लिए मोती पंकार जी मल्य तो लेकर जाओ हाँ प्रभू के दर्शन मिल गए और क्या चाहिए मुझे जो ठीक लगे वो दे दीजिये प्रडाम प्रडाम लो मैया खताओ कैसो है सुनो जी अपने लला को समझा दो यदि उसे लगतो है कि मैं उपहार की भूकी हूँ तो जे उसकी भूल है अरे उपहार ना है मैया ये तो साक्ष है कि मुझे ये भूल समझ में आ गई है और ये भी समझा आ गयो है कि कैसे आज मेरे कारण मेरी म Spicy को लज़े तोना पड़े है ये साक्ष ही इस बात का कि मैं सची में छमा मांगरू कि मैरे कारण आपको इत्त दुख पढ़ो है ये इस बात का वे शाक्ष्य है ये मैंने अपनी भूल से सीख ली है ये मैं यादी कच्छू अनुशित कार्य करता हूँ तो पाली अंगोली मेरी मैया के उपर उपती है तुझे जे आभास होनों चाहिए कि जो हूँ, वो अनुशित है फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए काना और ये इस बात का शाक्ष्य है मैया कि मैं अपनी भूल सुधारना चाहता हूँ जो हूँ चुको है उसे तुम्हा बदल ना सकता हूँ पर कम सी कम भूमाला तो बदल ली सकता हूँ जो आपने नहीं काकी को दिया और चौथी बात अव इलम अपनी भूल सुधारने का प्रयास करनों चाहिए इन सब का साक्ष्य होने के साथ साथ कि मैं वचन का प्रतिक है मैया कि मैं आज के बादे फूल कभी ना करूंगो तो मैं विश्वास तो ना होगो पर मैं कहे देता हूँ कि जो कुछ भी कर रो है जो कुछ भी कह रो है उसमें मेरा रत्ती भर भी योगदान ना है अब तो मैंने वचन भी दे दो मैया अब तो सिकार कर लो ना इसे आपको जो अच्छा लगा था वो ही हार लेकर आयो फिर भी ना लो गया इधार आप तुझे कैसे पता चलो कि जेही वाला हार मुझे सबसे अच्छा लगो एक लल्ला को अपनी मैया की रूची पता चलनी चाहिए ना अब तक रो छोड़ दोना मैया मान जाओ ना पर जे अंतेम अफसर है लल्ला यदि फिर से कोई गोपी ने तुझ पर आरोप लगाओ ना तो इसा ना हो गुंबाईया आप चिंता मती करो उसके लिए भी सोच के रखो है मैने चोरी तो काना ने हमारे घर पे भी की थी इसने हमें कच्छो ना दियो जे एक मोधी तु किस-किस को देगो माया हमन में आपने कही थी ना इस बीट से और पुरा व्रिक्ष उगा तुझ या तो तु इस मोधी को भूएगो उसमें से व्रिक्ष उगाएगो और जम उसमें मोधी आएंगी तो जे सारी गोपी को देगो ना लल्ला, आपने तो मेरा मन पढ़्लियो मैया अरे, पर... मैं परिहास कर रही थी लल्ला, मोती ब्रिक्च पे ना उखते क्यों ना उखते मैया, जब छोटी सी गुठ्ली से, बड़ा साम का ब्रिक्च उख सकतो है ये शाल जामून उख सकते हैं, तो मोती क्यों ना उख सकते लल्ला बीच से केवल फल और फूल उखते हैं, होती ना पर मैया अपनी तो क्या थी, शी नारेन का नाम देने से सक्पुचंबब हो जाता है तो फिर ये क्यों ना हुआ, नारेन के नाम में तो बहुत सारी शक्ती है, है ना हाँ, पर सुधा, जीवन की सीख करने से ही मिलती है, जब करेगो तभी सीखेगो, हम केवल इसकी सीखने में सहायता कर सकते हैं, है ना माईय बाबा होगो कल सुवा हमारे आंगन में, मोच्यू का ब्रिक्ष मिलेगो, देखना आप दोनो चला आजा करेंग से, या जा भाइए, और मोच्यू, जीवन के अचिको, पर दोनो यह नारायन जे क्यासे संभव है? सुनो जी! जे देखो! क्या हो यह सुदा? क्या होगो काना? सुबा सुबा आप चाथी चीना या आप सर्प मैं कच्छू ना कच्छू दो देखो कितना विसेश उपा रहें मिरपान जे जे तो मोती है मोत्यों का प्रच पर जे तो असमाव है ना? लो आज सभी तु कहती हो तुम्हें बात अदिक प्रस्न पूछते हूँ अर अब देखो आते ही सब के सब प्रस्न पूछने लगें अब खड़ी रोगी कि आगे बढ़के मूती भी लोगी सुलक्षना का की आओ ना? आए ही लोगी आए है के आए है आए है आए कर देंए आए है हमारी इच्छा पूरी हो गए काना के हाथ से उपहार मिलगो हमे प्रभू ये चमतकार तो सभी के सामने कर दिया आपने कहीं इससे आपका सत्य माईया को पता तो नहीं चल जाएगा छे तो सच्ची के मोती है वैसे ही जैसे स्वर्नाकार के पास होते व्रिंदावन में जब से आये हैं कोई न कोई चमतकार तो हो ही रहो है आवस्से है किसी बहुत बड़ी देवी का असरवात प्राप्त है सिस्थान को कि देवी का असरवात या फिर हमारे कानह का कहीं सच्ची में कानह चमतकारी तो है मैंने कहा था ना प्रभू हैस गए जेवरिच अवस्से कानह ने बोय होगो है ना जीची आप तब भी ना बिना सकते जाने ही बोलने लगती हो यह मेरा चमतकारना है यह तो देवी का चमतकार है कौन सी देवी का मेरे मैया अर्थात आपकी यह सोधा देवी का जी क्या क्या रोयकान हां सत्य ही तो कह रहूं आप सभी बताओ जब हम गोकुल से विंदावन आ रहे थे तो किसने कही थी कि विंदावन में सबको गोकुल जैसी सुख्षुदा मिलेगी यहान एक बात भगवानशी गनेश का स्वर किसको सुनाई दिया था किसने कही थी हमारा काना मोती को बीच की तरब होएगो तिर उसमें सिब बड़ा सब रिक्ष उगेगा और उसमें मोती आएंगे यह सोदा ने आप भी तो मैया हुईना में जो मक्कारी यह जो कहती है सत्य होकरी राचवा है चुपकर नटकर कुछ भी उल्टा सीधा हांके जा रहो है बश्यस असोदा जी काना कहे तो सत्य हो है तुम भी इसकी बातों में आगे शुलच्छना अरे जे तो सारे संजोग जोड़के बस अपनी बाते सिद्ध करने का प्रयास कर रहो है मैं कोई देवी ना हूँ मैं तो बस साधारन सी मैया हूँ और जे मेरा साधारन सा लल्ला है पर ये मोदियों का बिरच चमटकार है ना पक्की बात है लगता है किसी ना किसी देवी देपता का आशिरवाद है इस सिथाम को मुझा दूख तो में ना जानती पर हां स्री नारायन का अश्रवाद तो अवस्य है सिथाम ये सब आप क्वाब और श दो ओुट कर दो दो भुट कर दो अर दो बुटु हुआता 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 है मैं जानता हूँ कि आपने भी प्रतिक्षा करी है कौन प्रभू? असिरवाद नरायन का हूँ या देवी देपताउं का हम धन्यवाद तो तुझे ही कहेंगे काना काना बहुत बहुत धन्यवाद इतना अच्छा उपहार दिया है अच्छा जी जी अब हम चलते हैं नारायन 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 मैया ने इतना सब छूओ है यदि सारी तरकाया उग गई तुमारा करते वन बंग जागो बाबा मा तुम्हारे हाथ में चमतकार है तुम देवी हो काना अरे देख क्या रोए देवी खड़ी है आसन लेकर आ जा बिचा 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 अरे बतारो दीवी मा आसन गरहन करो अरे ना आप भूजन ना मनाएंगी आपको तो भोग लगेगो और वो मैं और काना मिलकर बनाएंगे इस बतारो दो जाओवी तो अरे कि अरे धुछ करो कि अरे जाओवी है अरे जाओवी है जे फूल कहां से अग है? रख्टाया उनका भे समाथ थोरा है किसका प्रभू? अब और प्रतीक्षन नहीं कर सकती कब दर्शन देंगे प्रभू? कब आएंगे आप? जानता हूँ तुम सब को किसने भेजा है? चाकर विंदा देवी को मेरा संदेश दो मैं कल उनसे मिल ल्याओंगा ये बचन है मेरा सदैव की तरह आप इस बार भी सही थे प्रभू? प्रिंदा देवी ने ही भीजा था इन सब को प्रभू आप दे वचन तो दे दिया पर मैया की आग्या के बिना कर कैसे जाएंगे आपन? ये समस्या तो है वुली पर इसके समाधान के लिए मुझे आप सकता है प्रिंदा वन की सबी गायों की आज राट का समय है आप सब के पास मेरी साहिता करो गाउ मैया सारा चारा राट बर में समाध कर दो ये नारेट छेप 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 कैसे समभाव पतो नहीं माराच जब हम समय रहे आए सारी गईया और बच्छडे पहले ही से खुलेते इन्हें देखो तो साही ऐसा लगर होई कि जैसे भरपूर पेट चरा खाके अब बिस्राम कर रही हो तुम्हारा कहनेगार्थ जे है कि जे सब्ता भर का चारा एक साथ खा गई धन्यवाद काओ मैयाओ जे देखो नन्द राच आपकी बात पर सबने कैसे हामी बरी है जैसे अपनों दोस्ट सूकार का रोव है नन्द व्रिंदावन के हर घर की यही कता है सबी घरों का सारा चारा खा गई है अगई है अवसे ही किसी ने रात को इनकी इरसियन को खोल दिया था अब ऐसा कौन कर सकतो है अब जे मति कहयो कि जे भी मेरे खाना ने करो है हाने तो नाना जिच्जी खाना ऐसा क्यों करेगो भला हमें तो लगतो है अवसे ही किसी भूत प्रेट या पिसाच ने करो है ये सब हान भूत प्रेट पिसाचों के पास तो और कच्छो कार्य है ही ना रात में गईयाओं और बच्छों को खोल के चारा खिलाते फिर क्या मासी ना मुझे लगतो है जे किसी नटखट की सरारत पर मैं तो अच्रच इस बात पर हूँ कि कि जे हमारी गईयाओं और बच्छों ने सारा का सारा चारा एक रात में क्यासे समाप्त कर दियो मैं भी जही सोच रही हूँ अवसे गाओं मैयाएं फिरक्षा काकी से भी अधी भूकी रहे होंगी तू बस मेरे भोजन पर ये दिस्टी रख पतो है जब सिवरिंदावन आई हो तुर्बन हो गई हो तब तो आपको गईयाओं से भी अधिक भोचन के आप सकता है काकी पर मैं भी आपकी नहीं गईयाओं की बोचन की बात कर रहा था अब तो सारा चारा समाक्त होगो है अचानक से उनके लिए चारा कहां से आएगो समस्य तो सच्ची में विकट है पर समाधान हो गयो हमें व्रिंदावन के वन में भीतर तक जानो होगो और गईयाओं के चरने के लिए एक सुरक्षित स्थान खोजनो होगो और ये कार्य हमें आज ही करनो है ये उजना सफल गई विंदा दीवी मैं आ रहा हूँ आपसे मिलने आपके आने की सूचना मात्र से ही मेरा रिद्धै प्रफुलित हो गया है प्रभू आपके दर्शन से मैं धन्य हो जाऊंगी तनिक सीगृता करो सब गउदुली वेला से पहले वापस लोटनो है हम सबको सब तयार है हाँ हम सब क्यार है नर्गार है हाँ बाबा मैं विद्धै आनू चलो मया कहां मया वन और कहां कहया को चड़ाने जा नहींगी ना ना तू कहिना जा रहो है जी लोग बहुत भीतर तक जा रहे है वन में नया स्थान है यहां की चुनोतियां कठिनाईयां इन समसे अन्भेग्या है हम जाने बालों को के लिए सुरक्षित है की ना जल्दी चलो विलम बोरो है लो जी मैया ने तो सारी योजनाई चपट कर दी अब विंदा दीवी को जो वचन दिया है उसी कैसे निबहुन है मेरे प्रभू आने वाले हैं मुझे उनके स्वागत की तयारी करने होगी सुनका ना इकारे करे ना आप मेरी बात ना सुनती मैं भी आपकी बात ना सुनोंगो इत्ता क्रोद? क्यो रहे? बन जाके क्या करना था तुझे? मिलना था मिलना था? बन में किस से? यह क्या बोल दियो मैंने? मेरी स्वेम मेरी प्ततिक्षा करी है अच्छा ठीक है बन किसी और दिन चले जाएंगे उनसे मिलने पर आज मैया और लल्ला बहुत सारे खेल खेलेंगे बहुत आनंद उठाएंगे पता कौन था खेल खेले? कर तो छमाप त्रोटी को मेरी भूल भी जाओना तोट को कानहा? ऐसे दूर जाओना ओ कानहा अपनी मैया को रितैसे लगाओना ओ लल्ला मेरे मान जाओना कानहा मान जाओना मैंने तो कित्ते समय तक बनाया था मैया को जब यह रूट करे थी पर यह तो इस्टी सिग्राइट अंगाई मेरे तोरी जाओना जाओना झाल तुम यह दो हम कोई नो या केर खेर रहे किया काना मैं तो आपसे क्रूदित था मैया कोई खेल ना खेल लो मुझे तो बन जानो आए आप ना जाने दोगी तो मैं सेम चले जाओंगा अपने सखाओं के साथ प्रयास भी मति करियो लला और तुम सब भी तुम में से कोई भी बन जाने का प्रयास ना करेगा समझाई अच्छा लला मैं तुझे वच्चन देती हूँ अगली बार जब बन जाओंगी न तुझे साथ लेके जाओंगी बलकि मैं जब भी बन जाओं तु मेरे पीछे पीछे आ जाईओं बस मुझे पत्तु है मैं ऐसा करूँगो तो आप मुझे खर पे ताटके बैठा दोगी ना लला पैने वच्चन दियो ना मैं जब भी बन जाओं तु मेरे पीछे पीछे आ जाईओं पर हम जाएंगे कब अब उसका निर्ने बाद में करेंगे लला अभी तुम सब बताओं खाने के लिए कच्चु लाओं अरे मुझे तो आज ही जानो है माईया मीठे बुए हाँ मीठे बुए ठीक है तुम सब यही प्रतिक्षा करो मैं करम गरम पुए लेके अभी आई अब इतने दुखी क्यों है प्रभो फ्रिंदा देवी से कह दीजिए कि वो थोड़ी प्रतिक्षा और कर ले यह तो प्रतिक्षा कर लेगे मुड़ी पर कंस मामा नी करेंगे यदि उसने मुझ पर दृष्टी रखी है तो इसका हर्थ है कि अनुशासन में कमी है किंटो अब जो मैं करने जा रहा हूँ उससे उसको अधेका अनंदा आएगा महराज आपने ये ये तो हमारा सर्व श्रेष्ट गुप्तचर था तर्व श्रेष्ट गुप्तचर तो एक भी ऐसी गुप्त सूचना नहीं ला सका जिसका प्रयोग नौस इसनों अफ्तार के विरुद्ध कर सकूं दुर्जान तुमारा दायत वो बढ़ गया है अब तुम्हें इससे भी अधिक उत्तम गुप्तचर ढूड़ना होगा अन्यता इसके स्थान पर अगली बार तुम होगे क्या हुआ काना तुम्हें मिटे कुआ नहीं काने मुझे बन जाना है दाओ चलो ना सब चलते है पर हम तो प्रति दिन जाते हैं काना वैसे भी वहाँ जामून के व्रिक्ष के अतिरिक कुछ विशेशना है वाके बन में मैंने तो उत्ते बड़े-बड़े बन देखिया कि क्या बताओं केले के छिल्खे को खाके कह रहे हो किस वादना है पहली मत बुझा काना कहना क्या चातो है वो बता यही तुम सबने जो देखो है न वो विंदावन का बाहरी भाग है असी वन तो बीतर है खेराई मैं जहां आज काओं के बड़े-बड़े लोग गई है बाबा क्या दे थे वाकेवल जामून के व्रिक्ष ना और धेड सारे मीठे फलों के व्रिक्ष ना कि पेड भर जाए पर मन ना भर रहे आपको पसू प्रिया है न दाओ एक से बढ़के एक पसू है विंदावन में इत्ते छोटे से लेकर इत्ते बड़े-बड़े है प्रेम से बात करो तो आपकी बोली भी समझेंगे और बात भी मानेंगे भूल जाओ काना जब छोटी मा ले जाए तो ही उनी के साथ ही जाना हमें तुमाही तरह उखल से बंद कर दंद पाने में कोई रूची नहीं है पर दाओ मैया ले जाएगी तब तो चलूगे ना हाँ स्वेम भी चलूँगा और इन सब को भी लेकर चलूँगा वाँ पुछ पे छोड़ दो दाओ आप सब तो वही करो जो मैं कहता हूँ कहां चलेगा सब के सब खानहा बल्राम